आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए बच्चों के आहार में शामिल करें ये चीज़। क्या आपको भिंडी पसंद है? अगर ऐसा है तो हम बता दें कि भिंडी का सेवन आपकी आँखों की रोशनी के लिए बहुत अच्छा है। जानिए भिंडी के कुछ और फायदे। हेल्थ इज वेल्थ, आप सबने यह तो सुना ही होगा। लेकिन आप अपने शरीर के सभी अंगों का कितना ध्यान रखते हैं? बेशक, आप अपना वजन कम करने के लिए बहुत प्रयास करते हैं। अपने मांसपेशियों की ताकत बढ़ाने के लिए भी बहुत कुछ करते हैं। इसके बावजूद आप अपने कुछ अंग को अनदेखा कर देते होंगे। अंदाजा है कौन सा? हमारा इशारा आपकी आँखों की ओर है। आप पूरे दिन हर समय अपनी आँखों का इस्तेमाल करते हैं। कोविड 19 महामारी के कारण स्क्रीन के सामने ज़्यादा समय बिताना ज़रूरी हो गया है। हाँ, यह सच है, बच्चों से लेकर बड़ों तक हर कोई तकनीक के जाल में फंसा है। लगातार स्क्रीन देखने के कारण आपकी आँखों से पानी बहने लगता है। अपनी आँखों की सेहत को नज़रअंदाज करना लंबे समय के लिए मुश्किलें पैदा कर सकता है। बेशक, इससे बचने के लिए आपको अपना स्क्रीन टाइम कम करना चाहिए। लेकिन क्या होगा अगर हम कहें कि आपका आहार भी इसमें मदद कर सकता है? अरे नहीं, हम आपको गाजर खाने के लिए नहीं, बल्कि भिंडी खाने के लिए कह रहे हैं। यह सादी सब्जी पोषक तत्वों का भंडार है और वास्तव में आपकी आँखों के स्वास्थ्य के लिए चमत्कार कर सकती है। क्या आप उन कुरकुरी या अचारी भिंडी रेसिपी के बारे में सोच रही हैं? तो जानिए कि यह स्वादिष्ट और सुपर healthy भी है। आँखों के लिए कैसे फायदेमंद है भिंडी? आपकी पसंदीदा भिंडी विटामिन सी विटामिन सी से भरपूर होती है। इसका मतलब है कि भिंडी आपकी आँखों के स्वास्थ्य का निश्चित रूप से ध्यान रख सकती है। इसमें ज़ेक्सैंथिन ज़ैक्सैंथिन और ल्यूटिन लूटीन होते हैं, जो दोनों बीटा कैरोटीन बीटा कैरोटीन के शक्तिशाली स्रोत हैं। विटामिन ए विटामिन ए और बीटा कैरोटीन बीटा कैरोटीन दोनों ही ऐसे पोषक तत्व हैं जो आँखों की समस्याओं से बचाव करते हैं। आपकी आँखों के लिए लाभ प्रदान करने के अलावा भिंडी की सब्जी आपको पाचन संबंधी समस्याओं से भी बचाती है। हृदय रोग और मधुमेह के साथ यह liver के रोगों से भी सुरक्षा प्रदान करती है। दिल्ली की पोषण विशेषज्ञ टीना सिन्हा कहती हैं, भिंडी सचमुच आपकी सभी स्वास्थ्य ज़रूरतों के लिए one stop shop one stop shop है, चाहे वह आपकी आंख के लिए हो या दूसरे अंगों के लिए। बहुत कम लोग ही जानते हैं कि भिंडी के नियमित सेवन से आपकी दृष्टि तेज और मजबूत हो सकती है। इसके अलावा आप मोतियाबिंद जैसे मुद्दों को भी रोक सकते हैं, जो विशेष रूप से बुजुर्गों में होता है। कैसे करें भिंडी का सेवन? सबसे अच्छी बात यह है कि भिंडी को पकाने के बहुत सारे तरीके हैं। इसे विभिन्न तरीकों से खाया जा सकता है। आप कच्ची भिंडी करी बना सकते हैं, जो न सिर्फ आपकी आँखों की रोशनी के लिए, बल्कि वजन घटाने में भी मददगार है। अगर आपको स्वाद ठीक लगे तो आप सुबह खाली पेट एक से दो कच्ची भिंडी भी खा सकते हैं।
अंत में पाँच से छः मीडियम साइज़ की भिंडी लें और उसके किनारे काट लें। भिंडी को भी बीच से काट कर एक बर्तन में रात भर पानी में भिगोकर रख दें। सुबह नाश्ते से पहले इसका सेवन करें। अब जब आप भिंडियों के बारे में सब कुछ जान गए हैं तो समय आ गया है कि अपनी आँखों के स्वास्थ्य के लिए भिंडी का सेवन जल्दी शुरू करें।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।